विद्यार्थी मित्रों, इससे पूर्व हमने अमिता उपन्यास के पहले भाग को देखा। अमिता -यशपाल रचित एक लघु उपन्यास है। इस उपन्यास के अंतर्गत प्रारंभ में हमने देखा कि अमिता राजकुमारी बालिका अपने कक्ष में जो है तो सो रही थी। यह अवसर देखकर उसकी जो है तो दासी हिता अपने प्रियकर से मिलने के लिए चले जाती है, किंतु होता यह है कि वे जल से उठ जाती है और उठने के कारण उसे हिता नजर न आने के कारण वो शोर मचाती है, रोना धोना शुरू कर देती है। पूरा भवन जो है हमें दिखाई देता है कि उसके आवाज से, शोर से जो है तो गुंजित हो जाता है। और राजकुमारी अमिता का रोना देखकर पूरे महल के दास दासियां भी परेशान हो जाती है। हिता की माता वापी जो है तो अमिता को समझाने की बहुत चेष्टा करती है, किंतु वो नहीं मानती। यह बात दंडनायक तक पहुंच जाती है और दंडनायक हिता को दंडित करते हैं, उसे वो कोरडे बरसाते हैं। अमिता ये सब महसूस करती है, किंतु हमें दिखाई देता है कि वो हिता को देखकर प्रसन्न भी होती है और हिता को बुलाने का प्रयास करती है, आवाज़ देती है। बार-बार उसे आवाज़ देने के कारण दंडनायक उसे वहाँ से जो है तो जाने की अनुमति दे देता है। और जब हिता और अमिता में चर्चा होती है कि आप कहाँ चली गई थी, हम्म, आपको दंडनायक ने दंड दिया है, मुझे अच्छा नहीं लगता। तो इन चर्चा के दौरान वो यह कहती है कि अमिता, मैं जो है तो प्यार का खेल खेलने गई हुई थी। हिता अमिता को बताती है कि प्यार में मेरी मार भी मीठी लगती है। ऐसा सुनकर अमिता भी कहती है मैं भी प्यार का खेल खेलूंगी। यहाँ तक के भाग, पहले भाग के अंतर्गत हम लोगों ने देखा था। अब देख लीजिए कहानी आगे बढ़ती है। कलिंग की महारानी धर्म को स्वीकार कर चुकी थी और भिक्षु की संख्या भी क्या बढ़ रही थी। हमने देखा कलिंग की, कलिंग की महारानी जो है बौद्ध धर्म का स्वीकार कर चुकी थी और बौद्ध भिक्षु वगैरह वगैरह की संख्या जो है तो दिन पर दिन राज्य में बढ़ रही थी। भिक्षुओं से डर कर प्रजा पशु बलि नहीं देती थी। अब जनता पशु का बलि देना, यह हमें दिखाई देता है कि पहले से ये जो है तो बौद्ध धर्म के प्रारंभ के पहले से यहाँ हिंदुओं में या राज्यों में, चाहे वो कलिंग हो या हमें दिखाई देता है कि अन्य कोई राज्य हो समय का, वहाँ पर बलि देना, पूजा अर्चा, इस प्रकार के कार्य वगैरह हुआ करते थे। और महामात्य ने प्रजा में आत्मविश्वास, साहस और कलिंग की राज्य शक्ति के प्रति विश्वास उत्पन्न करने के लिए एक महान संग्राम बलि यज्ञ का आयोजन किया हुआ था और उसकी उसने घोषणा की हुई थी। किंतु महारानी जो है बौद्ध धर्म स्वीकार करने के कारण बौद्ध धर्म के बौद्ध धर्म के जो है तो नियम और उसके तत्व के कारण वो जो है तो बलि वगैरह, आडंबर है ना, इस प्रकार की हिंसात्मक बातों पर विश्वास नहीं रखती थी। महाबली यज्ञ के समारोह को वे जो है तो क्या है, उसकी पूर्ण रूपेण जो है तो विरोध में थी। महाअमात्य राजपुरुषों को आदेश देता है कि युद्ध की समाप्ति से पहले कोई भी व्यक्ति पचास वर्ष से कम आयु वाले भिक्खु नहीं बनेंगे। देखा कि महारानी ने धर्म स्वीकार करने के पश्चात जनता जो है राज्य की, वो भी जो है तो धर्म में क्या है, परिवर्तन, धर्म को स्वीकार कर रही थी और इस प्रकार हर कोई जो है बौद्ध धर्म की ओर बढ़ रहा था। ये सारी स्थिति को महामात्य ने देखा और उसे रोक लगाने के लिए उन्होंने जो है तो एक आयु सीमा जो है तो निर्धारित की और कहा कि 50 वर्ष से कम आयु वाला कोई भी व्यक्ति अब भिक्खु नहीं बन सकता, उसे देश के लिए, राज्य के लिए जो है तो क्या है, अपनी कुर्बानी देने के लिए तैयार रहना है। महाबली यज्ञ का प्रसाद मांस मध्य नगर में बंटने लगा था और भिक्खु का अनादर होता है, प्रजा भिक्खु का मजाक उड़ाती है, उनका अपमान करती है। तभी सौमित्र और स्थविर भिक्खु के पास आकर उन्हें समझाते हैं कि महारानी को अपमान के बारे में बताओ, नहीं तो तुम्हें धन, द्रव्य और सब सांसारिक भोगों को छोड़ना पड़ेगा। तुम लोग प्रजा से आदर भी नहीं पाओगे। महाबली यज्ञ में पूजा प्रजा पूरे आत्मविश्वास से अशोक से लड़ने की तैयारी करते हैं। राज्य की रक्षा की चिंता महारानी को भी सताती है। उतने में महाबोधि महारानी को धर्म से विजय मिली, मिल सकती है, ऐसा समझाने के लिए महास्थावीर महारानी को विश्वस्त कराते हैं।
आपकी भक्ति से अशोक, मगध की सेना, हाथी, घोड़े, रथ सभी हवा के झोंके से उड़ जाएँगे। महारानी को उसके लिए महास्तवीर पूर्णिमा और अमावस्या के दिन सभी भिक्षुओं को भोजन और उपयोगी वस्तुओं को दान में देना होगा। महारानी महास्तवीर की बातों में आकर जैसा भी भिक्खु के लिए कहते हैं महारानी वैसे ही करती है। महारानी ने पशु बलि को मना कर दिया था, यज्ञ समाप्त करने की घोषणा कर दी थी। प्रजा में भिक्खु में, प्रजा में और भिक्खु में झगड़े होने लगे थे। कलिंग के लोग अशोक के आक्रमण को भूलकर आपस में एक दूसरे के शत्रु, आपस में एक में के शत्रु समझने और लड़ने लगे हुए थे। अब देख लीजिए स्थिति किस प्रकार की हो गई थी। एक और जो है तो बौद्ध भिक्षुओं का हमें दिखाई देता है गुट हो गया था, दूसरी तरफ सामान्य जनता थी। सामान्य जनता मांस मदिरा को जो है तो क्या है लाइक करती थी, सदियों से चलते आ रहे बलि प्रथा को वो मानती थी, किंतु महारानी इनको मानने के लिए हमें दिखाई देता है कि तैयार नहीं थी और वो उसका विरोध कर रही थी। वो पूर्ण रूपेण हमें दिखाई देता है कि बौद्ध भिक्षुओं के, महास्थविरों के और स्थविरों के जो है तो क्या है कहने में आ गई थी और अशोक से मुक्ति पाने के लिए वे राज्य की रक्षा की चिंता उसे भी सताती थी। उसके लिए उसने यह मार्ग अपनाया था कि पशु बलि वगैरह त्याग कर उसे जो है तो अध्यात्म में विश्वास रखकर उसके लिए कोई जो है तो क्या है अजब अजब गरीब शक्ति का क्या है स्वीकार करना पड़ेगा और वो शक्ति उसे कहाँ मिलेगी? वो केवल भक्ति में मिलेगी। और इस प्रकार वो जो है तो इस कार्य की ओर उनको अग्रसर करते हैं और जनता में इस प्रकार का कुछ मामला होता है। और ये दोनों कलिंग के लोग जो है अशोक के आक्रमण को भूल गए और आपस में एक दूसरे को शत्रु समझकर आपस में ही लड़ने लगे। और महामात्य अशोक की सेना के आक्रमण से महारानी और कलिंग राज्य की रक्षा के लिए अपने प्राण न्यौछावर करने को तैयार थे, लेकिन इधर महारानी स्वयं को और राज्य को महास्थविर की बातों से मना कर समाप्त कर दे रही थी। महारानी सब कुछ छोड़कर विहार भिक्षु के पास साधना करने जाने के लिए निकलती है, लेकिन महामात्य आचार्य ने उन्हें विहार न जाने न न जाने देने के लिए उसे जो है तो दुर्ग में रख दिया। और महारानी आश्चर्य से कहती है, तुमने ऐसा क्यों किया?
मैं दिव्य शक्ति का चमत्कार प्राप्त करने के लिए, साधना करने के लिए जा रही थी और हमारी प्रजा का कल्याण इसमें था और मुझे नहीं जाने दिया। आश्चर्य, आचार्य महारानी की बात सुनकर उन्हें समझाते हैं, महारानी, देवताओं की दिव्य शक्ति सभी मनुष्य के कर्म में होती है। देवता की शक्ति मनुष्य के विश्वास में है। यह युद्ध मगध और कलिंग देवताओं में नहीं, राज्य और मनुष्य में हो रहा है। उनको अपनी रक्षा खुद करनी पड़ेगी, ऐसा कहकर आचार्य महारानी को दुर्ग में छोड़कर चले जाते हैं। आचार्य ने पूरी प्रजा को बताया कि भगवती राजमाता राज्य की रक्षा और कल्याण के उद्देश्य से ध्यान साधना द्वारा दिव्य शक्तियों की सहायता पाने के लिए तप कर रही है। कलिंग की नई महारानी अमिता का अभिषेक कर कर अमिता को सिंहासन पर बिठाया जाने का जो है तो मंतव्य हो रहा था। अब देख लीजिए, आपने देखा कि महारानी के लिए किस प्रकार से यहाँ पर जो है तो उनके भिक्षुओं ने और महास्तवीरों ने उनके लिए सजेशन वगैरह दिया हुआ था। भक्ति से वो शक्ति अपनाना चाह रहे थे, किंतु महामात्य को ये बात जो है तो क्या है, उनके जो तो मन को नहीं जचती और वे कहते हैं कि ये देवताओं का युद्ध थोड़ी है, ये तो मनुष्य का है, और भी कलिंग और मगध के मनुष्यों का है और अपनी अपनी सुरक्षा अपने को करनी चाहिए, इस दिशा में आगे बढ़ना चाहिए। और इसी कारण वो जो है जनता में एक फरमान भेज देता है कि साधना के लिए महारानी तप कर रही है और चमत्कारिक शक्ति अपनाने के लिए और जनता की जो है तो खुशहाली के लिए वो जो है तो अपनी साधना में लिप्त है। और इधर जो है तो वे बालिका अमिता को क्या है सिंहासन पर सिंहासन पर बिठाकर उसके जो है तो राज्य को आगे लेकर चलने के लिए महारानी बालिका अमिता को सिंहासन सिंहासन पर विराजमान करने के लिए उसका राज्य अभिषेक का वो जो है तो क्या है आयोजन करते हैं। तब अमिता को लगा जैसे गुड़ियों का खेल खेला जा रहा है। अमिता ने अभिषेक पर नाच गाना भी रखा जाता है अमिता के अभिषेक पर, यानी कि ताजपोशी पर क्या है नाच गाना वगैरह रखा जाता है। दासियों को नाचते देखकर मैं भी नाचूंगी ऐसा अमिता आचार्य से कहने लगती है। आचार्य उसे समझाते हैं कि नहीं महारानी अमिता, तुम सबके सामने नहीं नाच सकती, अब तक आप राजकुमारी थी, आप क्या है महारानी बन गई है, आपकी ताजपोशी हो गई है, आपका राज्याभिषेक हो रहा है। तभी आचार्य ने हिता को समझाने को कहा तो हिता ने अमिता से कहा कि महारानी अमिता, तुम अगर नाचेंगी तो पाँव में मोच आ जाएंगी, पाँव में मोच आ गई तो दादी राजमाता और दंडक दासी को कोड़ों से मारे गए। ऐसा सुनकर अमिता नाचने का हट छोड़ देती है, क्योंकि अमिता को पता है कि हिता अमिता को छोड़कर अपने प्रिय करके पास जब गई थी, आने में थोड़ी देरी होने के कारण उसे किस तरह से दंडनायक ने दंडित किया था, कोरडों से उसे मारा था और मार का नाम सुनते ही ये जो है तो अपना विचार छोड़ देती है। नगर में महारानी की शोभा यात्रा निकाली जाती है। प्रजा नई महारानी अमिता पर फूल फेंक कर स्वागत करती है। अमिता प्रजा की ओर मोतियों, रत्नों की मालाओं और रत्न तथा मोती फेंकने लगती है। सभी महारानी अमिता को रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन महारानी किसी का नहीं सुनती। हिता अमिता को समझाती है कि परम भगवती फूल और अक्षत फेंकने के लिए होते हैं, परंतु यह मोती या मणि मुक्ता बहुमूल्य है। महारानी पुष्प और अक्षत रखकर मणि मुक्ता नहीं फेंके जाते। तभी अमिता जवाब देती है, नहीं, मणि मुक्ता की अपेक्षा फूल अधिक सुंदर है। फूलों में तो सुगंध है, वे कोमल है, मणि मुक्ता तो निर्गंध है और कठोर है। अमिता किलक किलक कर रत्न और मणि मुक्ता प्रजा की ओर फेंक रही थी और प्रजा महारानी की उदारता और दानशीलता का जयघोष ऊंचे से ऊंचे स्वर में कर रही थी। एक नीले कमल का फूल किसी ने महारानी के पास फेंका, लेकिन महारानी उस फूल को पकड़ न पाई और वो नीचे मार्ग पर गिर गया। अमिता ने जोर से चिल्लाकर हाथिनी को रोकने के लिए आदेश दिया, वो फूल लेना है। हिता और कचुकी ने अमिता को बहुत समझाया, लेकिन अमिता नहीं सुनती है और रोने लग जाती है। यह देखकर महामात्य की अनुमति से महारानी का फूल महारानी को फूल उठाने दिया जाता है। अमिता महारानी खोया हुआ फूल ढूंढने लगती है, तभी दृष्टि में उसके दो बालक पड़ जाते हैं। दोनों बालकों के शरीर पर फटे पुराने झगले पहने हुए होते हैं। दोनों बालक अमिता से डरते भी है। तभी अमिता उनसे कहती है कि हम किसी को मारते नहीं, डराते नहीं, छीनते नहीं। सभी बच्चे अमिता के पास आ जाते हैं। दोनों बच्चों को अपने कपड़े और आभूषण देती है। तभी जय जयकार करने लगती है। जय हो जय हो प्रजावात्सल्य धर्मावतार, बाल महारानी की जय हो। महामात्य ने हिता को कहा, अमिता को अपने साथ लेकर राजप्रसाद लौट जाओ। महारानी अमिता ने सभी बच्चों को हाथी पर बिठाने का हट किया। उनके हट के सामने सबको झुकना पड़ा और सभी बच्चों को हाथी पर बिठाकर इस तरह शोभा यात्रा समाप्त की गई। प्रजा के लिए प्रत्येक दिन समारोह का और रात उत्सव की बन गई थी। देख लीजिए, आपने देखा तो पता चलता है कि अमिता इस उपन्यास के अंतर्गत यशपाल जी ने, क्योंकि ये एक ऐतिहासिक उपन्यास है, कलिंग और मगध राज्य के बीच के युद्ध का इसके अंतर्गत चित्रण होने के साथ ही साथ हमने प्रारंभ में देखा कि किस तरह से कलिंग के राजा करवाल वे जो है तो अशोक सम्राट से लोहा लेते लेते जख्मी हो गए और वो जो तो परलोक सिधार गए। उनके जाने के पश्चात राजकुमारी अमिता के नाम से शासन चलने लगा और फिर से अशोक का जब आगमन हुआ, उसने बड़े पैमाने पर युद्ध की तैयारी वगैरह कर कर अधिक से अधिक सैन्य दल वगैरह लेकर जो है तो कलिंग पर चढ़ाई करने का मंसूबा तैयार किया। तो मगध के लोग किस तरह से महारानी के सामने जो है तो ये प्रस्ताव वगैरह रखते हैं, किंतु महारानी बौद्ध धर्म में जो है तो दीक्षित हो गई थी और बौद्ध भिक्षुओं के कहने पर उसका सर्व कार्य चल रहा था। महामात्य को राजकाज और बौद्ध धर्म के जो है तो विचारों में जो है तो क्या है अंतर महसूस होने लगा। उन्होंने महारानी को एक दुर्ग में जो है तो क्या है कैद के रूप में रख दिया और यह जनता पर ये फरमान भेज दिया कि महारानी साधना तप कर कर अलौकिक शक्ति प्राप्त कर कर जनता को जो है तो सुख और शांति की कामना के लिए और अशोक से जो है तो लड़ने की जो है तो ऊर्जा प्राप्त करने के लिए साधना के तप में बैठी हुई है। ये फरमान देने के बाद जनता में जो है एक उल्लास, जनता में जो है देश प्रेम जागृत करने के लिए यहाँ पर राजनायक या आमात्य हमें दिखाई देता है कि अमिता राजकुमारी को महारानी के स्थान पर विराजमान करने के लिए उनका राज्याभिषेक करने की योजना बनाते हैं। और गांव में यानी कि राज्य में पूरे कलिंग में जो है तो वातावरण इस प्रकार का निर्माण हो कि सबके सब जो है तो खुशियों में और जज्बे में, और इतना ही नहीं तो लड़ने मरने के लिए जो है तो देश के लिए राज महारानी के लिए जो है तो क्या है तैयार हो जाए, इसका वातावरण निर्माण करने का उन्होंने कार्य किया। और महारानी अमिता की जो है तो शोभा यात्रा पूरे शहर में फिराकर पूरे शहर के अंतर्गत उनमें जो है तो नई जान फूकने का प्रयास किया हुआ हमें दिखाई देता है। अब इसके पश्चात का भाग जो है हम आने वाले जो है तो अगले घंटे में देखेंगे। तब तक के लिए इतना हम यहाँ पर बतलाते हुए पूर्ण विराम देने का प्रयास करते हैं।